उज्जेन शहर से संपूर्ण जिले के अंदर सिख्षा विभाग में ड्यूटी का निर्वाहन करने वाले करीब 30 से जादा सिख्षकों का पिछले कुछ महीनों के अंदर निधन हुआ है जिससे वो बड़े दुखी और बड़े ही चिंतित नजर आ रहे हैं उज्जेन जिले के सिख्षक शिख्षकों की मांग है की राज्जी सरकार और मध्यपरदेश की मुख्यमत्री सीरासिय चोहन मरतक परिवार के सदोस्यों की मदद करे क्योंकि सिख्षक हर प्रकार के साथ से काम करते हैं और अपनी ड्यूटी का निर्वाहन करते हैं पर इस समय सिक्षक बैहत ही परिशानी के दोर से गुजर रहे हैं और पिछले कुछ महीनों के अंदर उज्जेन जिले में करीब 30 से जादा शिक्षकों का निधन हो जुका है। अब ऐसे में हम सब के साथ साथ सरकार की भी जिम्मेदारी बनती है कि इन जरूरत मंद पात्र सिक्षक जनों के परिवार के सदस्यों की मदद की जाए और उन्हें इस दूख की घड़ी में साथ दिया जाए। उज्जेन से विरेंदर सर्मा की रिपोर्ट इस लिए ना तो हमारे करमचारी सांती की म्रत्ति होने पर उसको कोरोना अद्धा अलाब मिलता है और ना ही उसको वेक्सिनेशन में प्राक्मित्या मिल पा रही है। इन सब के लिए आज सिक्षाई बाग के समस्त करमचारी मिलकर एश्डियम महोदय को चर्चा करेंगे और उन्हें अपनी समश्या सा अउगत करवाएंगे। किन विश्व पर मुख के चर्चा हो सकती है और क्या राकरन करना जी सरकार को ? मुख्य रूप से शाषन से हमारी ये मांग है कि सिक्षाई बाग के करमचारियों को कोरोना युद्धा माना जाए जिले में लगबग 25 सिक्षक की कोरोना के दोरा नत्य हो गई है जो विबिन शाषकी कारियों में स्वलगनत है और प्रदेश में यह आकड़ा लगबग 200 से अधिक्का है और हम चाहते हैं कि सिक्षाई बाग के करमचारियों को कोरोना युद्धा माना जाए जिससे उनके वरिवार को कोरोना युद्धा गेलाब मिल सके साथ ही उसे फ्रंट लाइन वरकर भी माना जाए जिससे जो करमचारी पेतलिस वरस से कम उम्र के हैं उनको भी कोरोना टिका का मतलब टिका करने में शामिल किया जा सके हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हमारा चैनल SW24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी न भुले